Welcome to my YouTube channel. तो यहाँ पे देखिए बहुत सारी एकदम Tasty सी मैंने जो है ना nankhatai बनाई थी और ये भी मुझे आज ऑर्डर में मिली थी। तो इसकी पूरी रेसिपी मैं आपको दिखाऊंगी कि कैसे जो है ना मैंने ये बनाई काफ़ी ज़्यादा क्वांटिटी में और इसमें क्या इंग्रेडिएंट्स थे जो काफ़ी सिंपल थे और सबसे अलग थे जो मैंने इसमें ऐड किए हैं, जिसकी वजह से इसका टेस्ट, टेक्सचर, हर एक चीज़ जो है ना इतनी अच्छी लग रही है। तो चले शुरू करती है पूरी रेसिपी को बनाना। और यहाँ पर देखिए सबसे पहले मैंने मिक्सिंग बॉल ले लिया है, जिसमें मैंने अमूल का ये बटर है, सॉल्टेड बटर, मैंने ये ले लिया है और ये मैंने हंड्रेड ग्राम ले लिया है और ये मैंने पूरा पैकेट ही इसमें यूज़ किया है। ये पूरा पैकेट ही फ्रेंड्स जो है ना सौ ग्राम का था। जो है ना हम नॉर्मल रूम टेम्परेचर में ही यूज़ करेंगे। और अगर आपने ये वाला जो बटर है या फिर कोई भी बटर है अगर आपने वो फ्रिज में रखा है तो थोड़ी देर के लिए उसे रूम टेम्परेचर में नॉर्मल होने के लिए रहने दें। उसके बाद जो है ना उसे यूज़ करें। यूज़ करना थोड़ा सा ईजी हो जाता है, आपका टाइम जो है वो कम लगता है। तो मैंने भी फ्रिज में रखा था, जब थोड़ा सा नॉर्मल हुआ तो इसे मैंने इस तरीके से निकाल लिया यूज़ करने के लिए। तो यहाँ पर जो है मैंने पूरा सौ ग्राम जितना मैंने आपको कहा जैसा मैंने बटर ले लिया है। साथ में जो है मैंने पीसी हुई जो शक्कर होती है घर की नॉर्मल वाली, वो मैं मैंने मिक्सी जार में वन थर्ड कप जो थी ना वो ले ली और उसे भी इसमें डाल देंगे। यहाँ पे चीनी की क्वांटिटी मैंने थोड़ी सी कम की है क्योंकि इसमें एक और ingredient है जो मैं मिक्स करूँगी और वो मैं आपको दिखाऊँगी। तो यहाँ पे चीनी जो थी मैंने इतनी ली थी, थोड़ी सी कम ली थी, जितना मुझे लेनी थी उससे थोड़ी सी कम। तो यहाँ पे इसे अच्छे से एक बार मैं मिक्स कर दूँगी स्पैचुला के साथ। तो यहाँ पर जो है ना इसे मिक्स करना इसलिए ईजी कि जब आप इसे ब्लेंडर के साथ, जो हैंड ब्लेंडर होता है जिसके साथ हम क्रीम वगैरह बीट करते हैं, अगर उसके साथ मैं इसे बीट करूँगी तो इसकी जो डस्ट है जो शुगर की वो कहीं उड़े ना। तो इसीलिए जो है ना एक बार इसे अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे हाथ के साथ, ताकि ये जितना भी बैटर है अच्छे से एक बार मिक्स हो जाए और हमें इसे मिक्स करना थोड़ा सा ईजी हो जाए। तो इस तरीके से इसे मैं करूँगी। ये थोड़ी सी अभी भी उतनी सॉफ्ट नहीं हुई थी, लेकिन फिर भी मैंने इसे यूज़ कर लिया। आप थोड़ी सी अगर और सॉफ्ट हो जाए उसके बाद जो है ना इसे यूज़ करें तो काफ़ी ज़्यादा आपको जो है ना हेल्प भी होगी और टाइम भी जो है ना वो कम लगेगा। तो इसे मैं बस स्लोली थोड़ा सा इसे अच्छे से मिक्स करते जा रही थी ताकि अच्छे से सारा बैटर जो है वो कोट हो जाए, मिक्स हो जाए इस तरीके से। और फ्रेंड्स इसमें मैंने जो इंग्रेडिएंट्स यूज़ किए काफ़ी कम है, लेकिन ये बहुत सुपर बनने वाली है, मतलब सबको पसंद आएगी। तो यहाँ पे देखिए मैंने ये हैंड ब्लेंडर ले लिया था, ये मैंने फ़िलिप्स का ही लिया है। तो इस पे जो है ना मैंने सबसे लास्ट वाली यानी कि थर्ड यानी कि तीन की स्पीड पे इसे मैंने अच्छे से इस तरीके से करके इसे बिल्कुल अच्छे से हम फ्लफ़ी होने तक जो है ना मिक्स करते रहेंगे। जब तक ये पूरा बैटर जो एकदम स्मूथ सिल्की से एकदम फ्लफ़ी नहीं हो जाता तब तक इसे अच्छे से हम मिक्स करेंगे, क्योंकि इस बैटर में ना हम पानी यूज़ करने वाले हैं ना हम मिल्क यूज़ करने वाले हैं। जो कुछ भी इसे हम जो मिक्स करेंगे बैटर को वो सारा इस बटर और इस शुगर का जो भी मिक्सचर है ना इसके साथ ही हमें मिक्स करना। और ये इतना ज़्यादा स्मूथ होने वाला है कि आपको पानी और मिल्क की तो कोई ज़रूरत ही नहीं है।
तो इसे देखिए अच्छे से मैं मिक्स करूँगी और जब भी आपको अगर मिक्स करना है, अगर आपके पास कोई भी ब्लेंडर है किसी भी कंपनी का तो कोई दिक्कत नहीं है, आप किसी भी कंपनी का यूज़ करें, लेकिन उसकी जो स्पीड है वो हाई पे ही रख के ये प्रोसेस करें। तो इसे देखिए अभी से मैं जब करने लगी थी तो ये एकदम काफ़ी अच्छा ही एकदम फ्लफ़ी हो गया था, थोड़ा स्मूथ हो गया था, लेकिन अभी हमें इसे और करना है। और यहाँ पे देखिए स्पीड इसकी वन से थ्री तक है जो मैंने आपको दिखा दी, तो थ्री वाले पे लास्ट पे ही हमें इसे अच्छे से करना है। तो यहाँ पे एक बार और इस सारे बैटर को हम कलेक्ट कर लेंगे। कलेक्ट करने के बाद जो है ना एक बार मिक्स कर लेंगे। उसके बाद फिर से जो ये वाला हमारे पास जो बीटर है इसके साथ हम एक बार फिर से मिक्स करेंगे। तो टोटल जो टाइम कंज्यूमिंग है इसमें ये हमें फाइव से छः मिनट तक लगेंगे, उससे ज़्यादा नहीं। अगर आपके पास बीटर दूसरा है, अगर दूसरी कंपनी का है तो एक आधा मिनट ज़्यादा कम भी लग सकता है, लेकिन पाँच से छः मिनट टोटल इसे लगते हैं, उससे ज़्यादा नहीं। इसमें ये काफ़ी एकदम परफेक्ट बन के फ्लफ़ी सा बैटर जो है ये रेडी हो जाता है। तो इसे अच्छे से मैं मिक्स करूँगी और आप देख रहे हो स्पीड इसकी जो है मैंने थ्री पे ही रखी है, एकदम लास्ट पे। हाई स्पीड पे ही रख के इस प्रोसेस को करना है ताकि प्रेशर के साथ ये चीज़ हो और जल्दी हो और थोड़ा सा इसमें जो टेक्सचर है वो क्रीमी वाला आ जाए। तो यहाँ पे इसे अच्छे से हम मिक्स करेंगे। तो यहाँ पे काफ़ी इसकी क्वांटिटी भी ज़्यादा हो गई है बैटर के साथ मिक्स करने के बाद। साथ में मैंने यहाँ पे देखिए ब्लॉसम कंपनी के जो कार्डमम एसेंस आता है ना, मैंने वो यूज़ किया है। अगर आपके पास घर की कुटी हुई इलायची है आप वो डाल सकते हो क्रश करके। अगर आपके पास जो इलायची पाउडर है जो मार्केट में मिलता है आप वो भी यूज़ कर सकते हो, लेकिन मुझे थोड़ा सा इसे प्रोफेशनल करना था तो मैं नहीं चाहती थी कि कुछ भी ऐसे चंक्स आए इलायची के, तो इसीलिए मैंने यहाँ पे कार्डमम एसेंस यूज़ किया है। और कार्डमम एसेंस यूज़ करने से इसका जो जो स्मेल है, जो इसका, इसकी जो एसेंस है ना वो थोड़ी सी और ज़्यादा इन्हेंस होती है। और कुकीज़ जो है इसमें थोड़े से मतलब Flavours जो है ना वो थोड़े से हमें ज़्यादा स्ट्रॉन्ग अच्छे लगते हैं, तो इसीलिए मैंने जो था ना यहाँ पे एसेंस यूज़ किया है। अगर आपको किसी और फ्लेवर का भी बनाना है आप किसी और फ्लेवर का भी बना के उसका एसेंस भी यूज़ कर सकते हो, लेकिन मैंने यहाँ पे कार्डमम यूज़ किया क्योंकि nankhatai हम बना रहे हैं तो उसमें इलायची फ्लेवर ही काफ़ी अच्छा लगता है। तो इसे फिर से मैंने डालने के बाद एक दो ड्रॉप मिक्स कर दिया ब्लेंडर के साथ और देखिए यहाँ पे मिक्स हो गया है। साथ में यहाँ पे हम मैदा लेंगे। तो मैदा की जो क्वांटिटी है ना फ्रेंड्स, मैंने टोटल 300 ग्राम ली है। इसे मैंने दो कप में ले लिया था क्योंकि एक कप में ये एडजस्ट नहीं होती, तो इसलिए यहाँ पे मैं आपको टोटल क्वांटिटी बता रही हूँ कि मैंने 300 ग्राम ली थी मैदे की क्वांटिटी। साथ में इसे मैंने एक छन्नी में ही डाल दिया था ताकि इसे स्टेन करना हमारे लिए ईजी हो जाए। साथ में मैंने दो चम्मच भर के जो था ना बेसन होता है घर का जो नॉर्मल बेसन वो ले लिया था। मैंने सूजी ऐड नहीं की है। साथ में मैंने यहाँ पे हाफ टी स्पून जो था ना ये मैंने baking पाउडर ले लिया और उसके बाद जो है इसे अच्छे से हम स्टेन करेंगे ताकि जितना भी हमारा बैटर है वो अच्छे से स्टेन हो जाए। और यहाँ पे मैंने जैसे कहा कोई भी सूजी नहीं नहीं ली है क्योंकि जो बेसन हमने यूज़ किया ना इसके साथ ही क्रंचीनेस जो है इसमें आ जाएगा। सूजी की हमें कोई ज़रूरत नहीं है, इससे ही काफ़ी ज़्यादा अच्छे हमारे ये जो nankhatai कुकीज़ हैं ये बनेंगे और फ्लेवर इनका काफ़ी ज़्यादा अच्छा आने वाला है। तो सारा बैटर मैंने अच्छे से स्टेन कर लिया।
एक बार जो है इसे अच्छे से हम मिक्स करेंगे और यहाँ पर अब जो हम हैंड ब्लेंडर था हमारे पास, बीटर जो था, उसका हम यूज़ नहीं करेंगे। जो भी मिक्सचर करेंगे हम अच्छे से एकदम हाथ के साथ ही इसे करेंगे। तो इससे पहले मैं पूरे बैटर को अच्छे से मिक्स करूँगी। तो यहाँ पे देखिए मैंने पूरे बैटर को कलेक्ट करके अच्छे से मिक्स किया था। अब अपने हाथों का यूज़ करके जो ना सारे बैटर को फिर से मैं अच्छे से कलेक्ट करूँगी। और यहाँ पर ना जब मैं इस बैटर को अच्छे से मिक्स करी थी, नीट करी थी ना, तो मतलब इतना अच्छा ये एकदम सॉफ्ट था कि पानी की फ्रेंड्स एक ज़रा भी ज़रूरत नहीं है इसमें, क्योंकि इसमें जो जो बटर एंड जो हमने शुगर का जो पेस्ट था, जो पाउडर था, उसका जो हमने ये बैटर बनाया उसके साथ ये काफ़ी सिल्की स्मूथ था। तो हमें कोई भी पानी और मिल्क की ज़रूरत नहीं थी। इसके साथ ही हम पूरे बैटर को एडजस्ट करेंगे। और उसके बाद मैं आपको दिखाती हूँ कि इसमें और क्या ingredient है जो मैंने यूज़ किया है, जिसके साथ इसका टेस्ट और इसकी बाइंडिंग को और ज़्यादा अच्छे से नीट करने के लिए मैंने क्या यूज़ किया था। तो इसे पहले अच्छे से हम कलेक्ट कर लेंगे और जितना हमें लगेगा कि अच्छे से नीट करना चाहिए तो मैं सारा अच्छे से मिक्स करते हुए इसे नीट करूँगी। और हमें ये जो प्रोसेस है ना, ये जेंटली करना है, ज़्यादा प्रेशर ना दे हाथ पे, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा सॉफ्ट था और इसमें ना हमें एक फ्लफीनेस रहने देनी है, थोड़ी सी सॉफ्ट रहने देनी है। बैटर को जब हम नीट करते तो ज़्यादा हार्ड नहीं करना है, बस सॉफ्ट रहने देना है। इसलिए इसे आप जो है ना जेंटली ही करें, आराम से करें। तो देखिए अभी से इसकी जो बाइंडिंग है ना ये होने स्टार्ट हो गई। इस तरीके से देखें, इसे अगर मैं फोल्ड करूँगी तो ये बाइंडिंग हो जाएगी, लेकिन इसे थोड़ा सा और हमें अभी टेक्सचर में लाना है, क्योंकि ये थोड़ा सा भी जैसे हम मोन डालते हैं ना, बस उस तरीके का काम हुआ है अभी। तो यहाँ पे देखें इसे मैंने कट के परफेक्ट रख लिया था। साथ में मैंने यहाँ पे देखे ये नेस्ले का जो मिल्क मेड है ना, मैंने ये यूज़ किया। ये हमारी बाइंडिंग करने में काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेगा एंड टेस्ट जो है इसकी वजह से इन्हेंस होगा। तो यहाँ पे मैंने टोटल क्वांटिटी जो है ना दो टेबल स्पून जितनी लेनी है भर के बड़ी वाली, तो मैं अपने हिसाब से अभी टीन से ही डायरेक्ट इसे यूज़ करूँगी। लेकिन अगर आप स्पून की हेल्प करते हो तो आप दो टेबल स्पून भर के लें। इसके साथ जो उसकी स्वीटनेस है ना मैं थोड़ी सी और बढ़ाऊँगी, क्योंकि जो चीनी थी वो हमने कम यूज़ की थी, मैंने आपको बताया। और यहाँ पर मिल्क मेड की वजह से जो एक मिल्क मेड का जो टेस्ट है वो आ जाएगा। हमें अलग से मिल्क पाउडर यूज़ करने की एकदम ज़रूरत नहीं है। और इसके साथ ही इस मिल्क जो हमने मिल्क मेड यूज़ किया है ना, इसके साथ ही बाइंडिंग में ये काफ़ी ज़्यादा हमें हेल्प होने वाली है कि हमें पानी वगैरह की कोई ज़रूरत नहीं है। इसके साथ ही बाइंडिंग काफ़ी अच्छी होगी। बस मुझे जितनी ज़रूरत है मैंने उतना इसमें डाल दिया अच्छे से। अच्छे से डालने के बाद जो है ना इसे मैं एक बार अच्छे से मिक्स करूँगी ताकि बैटर जो है हमारा अच्छे से कलेक्ट हो जाए। और ये काफ़ी ज़्यादा स्टिकी है फ्रेंड्स, तो मतलब बाइंडिंग में काफ़ी ज़्यादा हेल्प होगी इसकी वजह से। तो इस तरीके से अगर आप ये कुकीज़ बनाते हो ना तो डेफिनेटली मैं कहती हूँ कि 200 परसेंट गारंटी की कुकीज़ आपकी बहुत ज़्यादा डिलीशियस बनेगी, Tasty बनेगी और मतलब बहुत कम टाइम में ना आप बहुत सारी कुकीज़ बना लोगे और मतलब काफ़ी ज़्यादा ये टेस्टफुल होने वाली बाकी सारी nankhatai से, क्योंकि इसका टेस्ट काफ़ी अलग था और ऐसे मैं बहुत बार बनाती हूँ।
तो इस तरीके से देखें, ये वाला जो था ना, ये बैटर पूरा रेडी था। इसे मैं एक बार अच्छे से नीट कर लूँगी और सारे बैटर को एक साथ कलेक्ट कर लूँगी। तो ऐसी वाली जो कुकीज़ है ना, मुझे पहले भी ऑर्डर्स में आ चुकी हैं बहुत बार। तो मैंने सोचा इस बार मुझे बहुत टाइम के बाद ऑर्डर मिला है तो मैं आप सबके साथ भी शेयर करूँ कि मैं जो है ना कैसे chocolates वगैरह वो भी आपको दिखाऊँगी और जो कुकीज़ है वो कैसे मैं अलग अलग डिफरेंट वेराइटीज़ की बना के अपने कस्टमर्स को देती हूँ। तो ये भी मैं सेल करती हूँ, ये मुझे डेढ़ के जी जितनी ही आई थी। तो यहाँ पे देखिए बैटर हमारा रेडी था, इसे मैंने रेस्ट बिल्कुल नहीं दिया है, इंस्टेंट हमें इसे एकदम बेक करना है। तो इसके लिए यहाँ पर मैंने जो कप कप केक का मोल्ड आता है ना, मैंने वो यूज़ किया। इस पर भी हम आराम से अच्छे से इसे बेक कर सकते हैं। मेरे पास जो ट्रे थी वो थोड़ी सी छोटी पड़ गई थी क्योंकि वो भी मुझे पूरी भरनी थी, तो मैंने सोचा इसमें भी मैं हाफ ऑफ द क्वांटिटी जो है ना वो बना के इसमें भी बेक कर लूँ। तो इसमें भी काफ़ी ईजी है बनाना। तो इस तरीके से देखिए मैंने कहीं पर भी कोई ग्रीसिंग नहीं की ऑयल की, या फिर इसके जो कप केक के मोल्ड है उसमें मैंने कोई भी बटर पेपर यूज़ नहीं किया है क्योंकि ऑलरेडी इसमें बटर है। तो आप देख रहे हो जब मैं इसे हाथ से अच्छे से कर रही हूँ ना रोल, तो इस तरीके से पूरा जो बटर है ना मेरे हाथ पे भी लगा हुआ है। तो इस तरीके से काफ़ी ऑयल इसमें मॉइस्चर बना हुआ है, हमें कुछ भी यूज़ करने की ज़रूरत नहीं है। तो सारे मैं इस तरीके से मैं फिल कर लूँगी और जो मेरे पास बाकी की ट्रेज़ है ना उसमें भी फिल कर लूँगी इस तरीके से। और इसे मैं 180 डिग्री सेंटीग्रेड पे 20 मिनट तक ही बेक करूँगी, उससे ज़्यादा नहीं उसे बेक करूँगी। और फ्रेंड्स हमेशा आप यूज़ रखें, याद रखें कि जो baking है ना, जो मैदा होता है ना, अगर हम उसे बेक करते हैं ना तो वो हमारे हेल्थ के लिए भी हेल्पफुल हो जाता है। लेकिन अगर हम मैदे को फ्राई करते तो वो थोड़ा अनहेल्दी होता है, लेकिन अगर हम मैदे को बेक्ड करके खाते हैं तो वो हमारे लिए हेल्दी हो जाता है, उसके कोई भी हार्मफुल नहीं होते हैं। तो इस तरीके से मैंने इसे बेक कर लिया था और बेक करने के बाद देखिए ठंडा होके इसे मैंने निकाल दिया और इसे निकालना भी काफ़ी इजी था, एकदम भी चिपका नहीं कहीं पर भी। इस तरीके से मैं बाकी के भी जितने सारे मेरे पास कुकीज़ हैं ना जो बाकी की ट्रे में, वो भी निकाल लूँगी और उन सब की डेकोरेशन करूँगी। और डेकोरेशन यहाँ पर आप देखना काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है। मतलब जब अगर हम बना के दे रहे कुकीज़ तो डेकोरेशन भी वैसी चाहिए ताकि काफ़ी अच्छी लगे, एथेंटिक लगे दिखने में। तो क्योंकि जो कुकीज़ है, नान खटाईज़ जो है, ये हमारे इंडियन ट्रेडिशनल को बिल्कुल रिलेट करती है, तो हमें जो है ना उसके हिसाब से थोड़ी सी यहाँ पे डेकोरेशन भी करनी थी। यहाँ पे सारी कुकीज़ मैंने प्लेट पे निकाल दी। साथ में यहाँ पे मेरे पास वाइट चॉकलेट सॉस थी। ये जो वाइट चॉकलेट है इसे मैंने डबल बॉयलर पे मेल्ट कर लिया था अच्छे से और इसमें मैंने बस एक ड्रॉप जितना पिंक कलर यूज़ किया। और इस तरीके से देखें ये जो मेरे पास नोज़ल थी जिसे हम नाम लिखते हैं ना मोटी वाली, जो मैंने आपको केक डिज़ाइंस पे भी बहुत बार दिखाई है, बस उसके साथ इस तरीके से हमें लाइनिंग वाला बस डिज़ाइन दे देना है। उसके ऊपर थोड़े से मैंने ये पिस्ता जो थे ना ये रख दिए गार्निशिंग के लिए। आप कोई भी ड्राई फ्रूट रख सकते हो, ये आपकी चॉइस के ऊपर है कि आपको कौन सा ड्राई फ्रूट पसंद है। अगर आप चाहो तो सारे ड्राई फ्रूट्स को चॉप्ड करके मिक्स करके वो भी यूज़ कर सकते हो। मैंने यहाँ पे ये पिस्ता यूज़ किया और ये जो पिस्ता है ये भी रेडीमेड है, ये दिखने में थोड़ा सा पिस्ता टाइप लगता है, लेकिन इसका जो टेस्ट है ना वो एकदम आलमंड्स की तरह है। तो इसलिए मैंने जो था ना ये वाला मार्केट वाला यूज़ किया। तो जितनी कुकीज़ है मैं सब में जो है ना इस तरीके से इसके साथ गार्निशिंग करूँगी और इस पर थोड़े थोड़े ड्राई फ्रूट्स लगाती जाऊँगी। तो फ्रेंड्स ये वाली रेसिपी ज़रूर आप ट्राई करें, क्योंकि मेरे जो कस्टमर्स थे उन्हें काफ़ी ज़्यादा पसंद आई, क्योंकि मैंने ऑलरेडी जिन्हें पहले दी हुई थी ना उन्होंने ही आगे रेफरेंस दी थी बाकियों को कि आप जो है ना एक बार ये कुकीज़ ट्राई करो, तो उन्होंने मुझसे ये ऑर्डर लिए थी। तो ये वाले कुकीज़ जो थे उन्हें तो बहुत ज़्यादा पसंद है। अगर आपको पसंद आए तो ज़रूर बताएँ और मुझे ये भी ज़रूर बताइएगा कमेंट करके कि मैं और जो बाकी ऑर्डर्स लेती हूँ फूडिंग के या फिर ऐसे कुकीज़ के केक के साथ, वो भी आपके साथ शेयर करूँ कि नहीं, ताकि आपको भी हेल्प हो, क्योंकि बहुत सारे ऐसे secret ingredients एंड टिप्स होते हैं जिनकी वजह से टेस्ट जो है ना काफ़ी ज़्यादा और अच्छा हो जाता है। तो जो मेरे चैनल पे नए हैं, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और ढेर सारे ऐसे कमेंट्स करें। मुझे आप सबके कमेंट से बहुत मोटिवेशन मिलती है, बहुत अच्छा लगता है, आप सब इतना सपोर्ट करते हो। और इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें और सबके साथ शेयर करें। बहुत अमेजिंग बनने वाली है और इसका टेस्ट सबसे अलग है सारी nankhatai से। और इसमें मतलब ना बहुत कम इंग्रेडिएंट्स है, लेकिन सबको ये बहुत ज़्यादा पसंद आई, आप सबको भी पसंद आएगी। तो अगर रेसिपी अच्छी लगे तो ज़रूर बताएं। Thanks for watching.